मेरे मन में समाज ने ये डाल दिया था कि अगर आप गे व्यक्ति हो तो आप एक बीमार हो। मेरे पास उस वक्त सही शब्द शायद नहीं थे, लेकिन जो मुझे फील हो रहा था वो मैंने उनको बताया। इनफैक्ट मुझे याद है कि मेरी माँ ने मुझे ये कहा था, आपने एक हिजड़े को जन्म दिया था, लोग ये कहेंगे कि आपका बच्चा छक्का है। ये सवाल मेरा समाज से है कि क्यों हमें इतना मुश्किल है किसी ऐसे व्यक्ति को एक्सेप्ट करना जो शायद यदि किसी transgender व्यक्ति की कल्पना आपके लिए ये है कि वो सिग्नल पे भीख मांगते हैं या वो शादियों में नाचते हैं, बच्चों के जन्म पे बधाई देते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। यदि आपकी कल्पना किसी transgender व्यक्ति की ये है कि जब वो आपकी गाड़ी के शीशे के पास आते हैं भीख मांगने के लिए तो आप अपने शीशे को चढ़ा देते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर मुझे देख के सबसे पहला ख्याल जो आपके मन में आता है वो ये है कि मैं एक transgender व्यक्ति हूँ, या आप सोचते हैं कि शायद मैं हिजड़ा या किन्नर हूँ, या आप सोचते हैं कि शायद मैं अभी भी अपने जेंडर आइडेंटिटी की तलाश में हूँ, तो मैं ये बता दूँ आपको कि मैं एक M B B S M D doctor भी हूँ, मैं एक कोविड वैक्सीनेशन सेंटर की इंचार्ज भी हूँ, मैं एक एन जी ओ की फाउंडर डायरेक्टर भी हूँ, मैं कोविड वैक्सीन ट्रायल में रिसर्चर भी हूँ और मैं एक एपिडेमियोलॉजिस्ट भी हूँ। मेरा जन्म हुआ मेरे परिवार में उनके तीसरे बच्चे के रूप में। मेरे दो बड़े भाई हैं और मुझे मेरे परिवार वालों ने पाला एक लड़के के तौर पर और नाम दिया ज़ाकिर हुसैन। बचपन से ही मुझे डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन कहा जाता था और वो एक मानो सपना था कि ये जो डॉक्टर वाला शब्द मेरे नाम के आगे जोड़ा गया है, इसको मैं सच में अपने नाम के आगे जोड़ूं। बचपन की तीन या चार साल से जो मेरी यादें मुझे याद हैं, मुझे पता है कि मुझे एक अंदर से जुस्तजू थी, एक था कि मेरी पहचान क्या है, मैं कौन हूँ, क्योंकि मेरे घर वालों ने मुझे पाला था एक लड़के के तौर पे, लेकिन मैं अपने आप को लड़के के तौर पे आइडेंटिफाई नहीं करती थी। मेरे दो बड़े भाई थे, वो चाहते थे कि मैं उनके साथ जाकर बाहर खेलूं, लेकिन मेरा मन नहीं करता था। मैं खेलती थी अपनी सहेलियों के साथ में। कुछ तो अलग था, लेकिन वो क्या था इसका मुझे ज्ञान नहीं था। स्कूल में दाखिला हो गया, मैं एक ऑल बॉयज़ स्कूल में थी, लेकिन उस स्कूल में भी कुछ तकलीफ़ थी, कुछ अजीब था। मैं अपने आप को मानती थी एक लड़की और मेरे स्कूल में जितने भी सहपाठी थे वो सारे थे लड़के। स्कूल में दस बारह साल जो मैंने बिताए उसमें एक भी दोस्त नहीं बन पाया। उम्र की दस साल में जब प्यूबर्टी आई तब एक और नई तकलीफ़ स्टार्ट हो गई, क्योंकि अब जो मेरा अट्रैक्शन था वो मेरे ही क्लास के लड़कों की तरफ होने लगा। मुझे लग रहा था कि ये मुझे क्या हो रहा है, ये मुझे कौन सी बीमारी हो गई है कि आ, कहीं इसका कोई इलाज तो नहीं करना पड़ेगा, या मैंने कहीं कोई बचपन में ऐसी कोई गलती तो नहीं कर दी कि जिसकी वजह से आज मुझे ये बीमारी हो गई। क्योंकि मेरे मन में समाज ने ये डाल दिया था कि अगर आप गे व्यक्ति हो तो आप एक बीमार हो, अगर आप गे व्यक्ति हो तो ये आपकी किसी गलती का फलस्वरूप है। और उस वक्त मुझे काफ़ी ज़्यादा दुख भी हो रहा था और एक परेशानी हो रही थी कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है। और मैंने बहुत कोशिश की थी उस वक्त, मुझे याद है कि मैं कोशिश करती थी कि मैं मर्दों की तरह चलूँ, मैं मोटी आवाज़ में बात करूँ, मैं कोशिश करती थी कि आ, किसी तरह से मेरा अट्रैक्शन लड़कियों की तरफ शिफ्ट हो। मैंने बहुत कोशिश की, लेकिन जितनी ज़्यादा कोशिश होती थी उतना ही ज़्यादा उसके साथ फ्रस्ट्रेशन भी आता था, क्योंकि हमेशा नाकामयाबी मिलती थी। और नेचुरली आप जैसे हो, आप जो हो, उसको आप नहीं बदल सकते। जिस तरह से स्ट्रेट व्यक्ति गे नहीं हो सकते या गे व्यक्ति स्ट्रेट नहीं बन सकते हैं अपनी मर्ज़ी से, उसी तरह एक transgender व्यक्ति जिसका जो सेक्सुअल ओरिएंटेशन है वो चेंज नहीं हो सकता। और वो मेरे लिए काफ़ी निराशाजनक समय था, क्योंकि मुझे लग रहा था कि मैं अपने आप को बदलना चाह रही हूँ क्योंकि मैंने कोई गलती कर दी है, मैं बीमार हूँ और वो मैं कर नहीं पा रही थी। मुझे पता था कि नॉर्मल तो यही है कि लड़कों का अट्रैक्शन लड़कियों की तरफ होता है और लड़कियों का अट्रैक्शन लड़कों की तरफ होता है। कुछ तो अलग था, लेकिन क्या था पता नहीं था। और उसको किससे कहें, उसका जिक्र किससे करें, अपनी इस जुस्तजू को, अपनी ये जो हो रही थी बेचैनी, इसको किससे बयान करें, इसका अंदाज़ा नहीं था। नेचुरली मैंने उसे अपने आप में रखा, उस घुटन के साथ जीना कबूल किया। टीवी में, मीडिया में, जर्नल्स में जो पोर्ट्रेयल हम देखते थे गे व्यक्तियों का, मैं उससे आइडेंटिफाई नहीं करती थी। जो एक दूसरा समाज हमारे सामने था वो था किन्नर समाज, वो था हिजड़ों का घराना। उनको हमने अपने घरों पे आते हुए देखा था, उनको हमने नाचते हुए देखा था शादियों में, उनको हमने भीख मांगते हुए देखा था, और मुझे ये पता था कि मैं वो भी नहीं हूँ, तो मैं कौन हूँ। ये जो मेरी पहचान की खोज थी ये कुछ इसी तरह से जारी रही कई सालों तक। टेंथ में मैं मेरिट लिस्ट में थी स्टेट के, कॉलेज में दाखिला हुआ, उसके बाद ट्वेल्थ में I was in the top hundred of medical entrance. इसकी वजह से महाराष्ट्र के बेस्ट मेडिकल कॉलेज में मेरा दाखिला हुआ, केईएम हॉस्पिटल और सेठ जीएस मेडिकल कॉलेज।
अगर स्कूल का सफ़र मुश्किल था तो कॉलेज और ख़ास तौर से मेडिकल कॉलेज का जो सफ़र था वो लिटरली जानलेवा था। मेरे कॉलेज के बहुत सारे जो साथ के लोग थे उनकी गर्लफ्रेंड्स बॉयफ्रेंड्स थी। मेरा अट्रैक्शन अभी भी लड़कों की तरफ था और मैंने इसको किसी को बयान नहीं किया था। मैंने कोशिश की थी कि अपने आप को बदलूं, क्योंकि मेरे मन में ये डाला गया था कि शायद मैं गे हूँ और गे होना एक बीमारी है और ये एक चॉइस है, तो अगर हम चाहें तो अपने आप को बदल सकते हैं। मैंने कोशिश की अपने आप को बदलने की, लेकिन जो आप खुद हो उससे आप कैसे दूर भाग सकते हो, उसको आप कैसे बदल सकते हो। ये मानसिक तनाव बढ़ता गया और मुझे याद है कि मेडिकल कॉलेज के तीसरे साल में तनाव इतना ज़्यादा बढ़ गया कि मेरा बीपी 160 बाय 100 तक पहुंच गया। मेडिकल कंसल्टेशन लिया, फिर एंडोक्राइनोलॉजिस्ट के पास गए और वो पहली बार था जीवन में जब किसी ने मुझसे पूछा मेरे सेक्सुअल ओरिएंटेशन के बारे में। किसी ने बात की कि मेरी फीलिंग्स क्या हैं, मेरे इमोशंस क्या हैं। मेरे पास उस वक्त सही शब्द शायद नहीं थे, लेकिन जो मुझे फील हो रहा था वो मैंने उनको बताया। उन्होंने कहा Tum Normal Ho. अच्छा लगा ये वर्ड सुनकर, नॉर्मल, क्योंकि मैं अपने आप को एक बीमार व्यक्ति समझती थी अब तक। और उनसे जो मैंने बातचीत की जो कई हफ्तों तक चली, उस दौरान मुझे मिली अपनी पहचान। मुझे एक नाम मिला, मुझे एक लेबल मिला जिसको हम कहते हैं जेंडर आइडेंटिटी डिसऑर्डर। उस वक्त transgender होना एक डिसऑर्डर माना जाता था। ये मैं बात कर रही हूँ लगभग 20 साल पहले की। लेकिन मैं उसमें भी खुश थी कि कम से कम मुझे कोई पहचान तो मिली, कम से कम मुझे कोई टैग, कोई लेबल, कोई डायग्नोसिस ही तो मिला। क्योंकि जो इंसान अपनी पहचान के लिए पूरी ज़िंदगी जद्दोजहद करता है, जब उसे अपनी पहचान मिल जाती है तो उस वक्त जो उसको खुशी होती है वो खुशी मुझे उस वक्त हो रही थी। आगे के कदमों के बारे में हमने उनसे पूछा। उन्होंने कहा कि आप जो हैं चाहे तो सेक्स चेंज सर्जरी करा सकते हैं, जिसको हम आज के दौर में जेंडर अफर्मेशन सर्जरी कहते हैं। घर वालों को बताया गया, घर वालों को इन्वॉल्व किया गया, उनको समझाया गया कि क्या कंडीशन है और आगे क्या किया जा सकता है। उनकी तरफ से मिला नो। और ये एक्सपेक्टेड था किसी भी परिवार के लिए जिसने अपने बच्चे को 20 साल या उससे ज़्यादा एक लड़के के तौर पर पाला हो, उसे अगर किसी दिन सुबह उठ के वो लड़का कहे कि मैं लड़का नहीं हूँ, मेरी पहचान एक लड़की की है, और ना सिर्फ मेरी एक पहचान लड़की की है बल्कि मैं अब अपना आगे का पूरा जीवन एक लड़की, एक महिला के तौर पे बिताना चाह रही हूँ, मैं अपना नाम चेंज करना चाह रही हूँ, मैं अपनी बॉडी को चेंज करना चाह रही हूँ, तो नेचुरली उस परिवार के लिए वो एक सदमे से कम नहीं होगा। और कुछ वही हुआ मेरे परिवार के साथ भी।
वो नहीं समझ पाए कि मेरी तकलीफ़ क्या थी, या अगर मेरी तकलीफ़ समझ भी पा रहे थे तो वो स्वीकार नहीं कर पा रहे थे इस तकलीफ़ से बाहर निकलने का रास्ता, क्योंकि लोग क्या कहेंगे, समाज क्या कहेगा, लोग क्या कहेंगे कि आपने एक हिजड़े को जन्म दिया था, लोग ये कहेंगे कि आपका बच्चा छक्का है, लोग ये कहेंगे कि आपने ही शायद बिगाड़ दिया, आपकी परवरिश में कोई खोट रही होगी, लोग क्या कहेंगे कि आपने अपने बच्चे को सही तालीम नहीं दी। और इन्हीं सवालों से डरते हुए मेरे परिवार वालों ने कहा नहीं। उस वक्त मेरी उम्र 20 साल की थी, मैं एक स्टूडेंट थी मेडिकल कॉलेज में, और नेचुरली मुझे ये अधिकार नहीं था कि मैं अपने जीवन के बारे में खुद अपने फैसले लूं। मैंने उस वक्त चुप्पी साधी, आगे की पढ़ाई कंप्लीट की। एमडी कम्युनिटी मेडिसिन मेरा हो चुका था एमबीबीएस के बाद में, और अब भी घर वालों की तरफ से था, लेकिन मेरे लिए तो कोई सपना और था। मेरे लिए सपना था कि मेरे अंदर जो महिला है उसको मैं बाहर निकालूं, मेरे अंदर जो मेरा अस्तित्व है, जो मेरी पहचान है, उससे मैं रूबरू हूँ, ताकि अगली सुबह उठकर जब मैं आईने में अपना चेहरा देखूं तो मुझे उसमें एक महिला दिखाई दे, एक पुरुष नहीं। और मुझे पता था कि मुंबई में रह के, अपने परिवार में रह के, अपने रिश्तेदारों और दोस्तों के बीच में रहकर ये करना मेरे लिए नामुमकिन था। इसलिए मैंने फैसला किया हिजरत का, सफ़र करने का। और मैंने सफ़र किया मुंबई से दिल्ली में। दिल्ली मैंने इसलिए चुना क्योंकि एक ऐसा शहर था जहां मुझे कोई नहीं जानता था, हर व्यक्ति मेरे लिए अजनबी था। और मैंने सोचा कि मैं इस अजनबी शहर में अपने जीवन की नई शुरुआत करूं, क्यों ना करूं। मैंने दिल्ली तो सफ़र कर लिया था, मैंने मुंबई तो छोड़ दी थी, लेकिन मुंबई में जो परिवार के साथ मेरी तारें जुड़ी हुई थी वो अब भी इंटैक्ट थी। कई बार जो हमारी जंजीरें होती हैं वो हमें आंखों से दिखाई नहीं देती। वो जंजीरें होती हैं रिश्तों की, वो जंजीरें होती हैं जो परिवार ने हमारे पैरों में डाली होती है और जिसकी बदौलत मैं वो नहीं कर पा रही थी जो मुझे करना था। फिर से मानसिक तनाव बढ़ा और इस बार कुछ इस कदर बढ़ा कि मैंने सोचा कि इस जीवन में रखा क्या है, आत्महत्या करते हैं। मैंने पूरा इरादा बना लिया था कि मैं अपने इस मीनिंगलेस लाइफ को ख़त्म कर दूं। लेकिन उस रात को मैंने ये नहीं किया। लेकिन उसके अगले दिन मैंने ये सोचा कि किसके लिए जिएं? अगर हम अपने परिवार की खुशी के लिए जीते हैं तो हम तो कभी खुश नहीं रह पाएंगे ऐसे बनावटी जीवन में, ऐसे झूठे जीवन में। और अगर मैं अपनी खुशी के लिए जीती हूँ और वो करती हूँ जो मुझे करना है, तो मेरे घर वाले शायद कभी खुश न रह पाएँ। और मुझे तो ये भी धमकी दी गई थी कि अगर तुम ऐसा कुछ भी करती हो तो जो परिवार के साथ तुम्हारा रिश्ता है वो उसी दिन ख़त्म हो जाएगा। मेरे पास दो ही ऑप्शंस थे, या तो मैं परिवार की खुशी के लिए वो करूं जो वो मुझे करवाना चाह रहे थे, या मैं अपना जीवन अपनी मर्ज़ी से जीऊं। और मैंने चुना दूसरा रास्ता। मैंने सोचा कि अब मैं जीऊँगी खुद के लिए। ज़िंदगी के 34 साल मैंने अपनी परिवार की खुशी के लिए जिए थे और अब आगे की ज़िंदगी मैंने अपनी खुशी के लिए जीने का इरादा कर लिया था। वहीं से स्टार्ट हुई मेरी जर्नी जेंडर ट्रांजिशन की। हार्मोन थेरेपी स्टार्ट हुई, सर्जरीज हुई, नाम चेंज हुआ, डॉक्यूमेंट्स में जेंडर चेंज हुआ और ज़ाकिर हुसैन से बनी मैं अक्सा शेख। अक्सा शेख बनने पर काफ़ी सारे लोगों ने तारीफ़ की। लोगों ने कहा तुमको तो यही होना था, ये तुम पे सूट करता है। काफ़ी सारे दोस्तों ने तोहफे दिए। वहीं कुछ लोग ऐसे भी थे जिन्होंने उस दिन के बाद से मुझसे बात करना बंद कर दिया। मेरे लिए एक बहुत तकलीफ़ वाली चीज़ वो थी जब मेरे स्टूडेंट्स, मैं मेडिकल कॉलेज में पढ़ाती हूँ और वो स्टूडेंट एक मुस्लिम स्टूडेंट थी और उसने कहा कि आप जो कर रहे हो वो इस्लाम में गुनाह है। उसने ये कहा आप जो कर रहे हो उसके ऊपर तो अज़ाब नाजिल हुआ है और ना सिर्फ आप ये कर रहे हो, आप ये खुले आम करके और भी लोगों को ये करने के लिए इंस्पायर कर रहे हो और उन सब का गुनाह भी आपके सर पे होगा। तो उस वक्त काफ़ी मैं अंदर से हिल गई थी और मेरे लिए इस्लाम एक काफ़ी मेरे लिए क्लोज चीज़ है। मैं I am a proud Muslim और उस वक्त मुझे सीरियसली लगा कि क्या मैं कोई गुनाह कर रही हूँ, क्या मैं ऐसा कर रही हूँ कि ना सिर्फ अपने लिए लेकिन वो दूसरों के लिए भी एक गुनाह वाला रीज़न बन जाए। ये जो मेरा पूरा ट्रांजिशन का सफ़र था, इसमें जो सबसे मुश्किल पड़ाव था वो था उस वक्त जब मैं ना एक पुरुष की तरह दिखती थी और ना एक महिला के तौर पे। उस वक्त लोग इतना घूरते थे कि किसी रेस्टोरेंट में जाके अपनी मदर के साथ में खाना खाना तक मुश्किल हो गया था। इनफैक्ट मुझे याद है कि मेरी माँ ने मुझे ये कहा था कि जब तक तुम्हारी सर्जरी नहीं हो जाए तब तक बाहर निकलना बंद कर देते हैं, क्योंकि लोग तुमको घूर घूर के देखते हैं और फिर मुझे देखते हैं कि ये इनकी औलाद है। हमारे समाज में क्यों ऐसा है कि जो व्यक्ति पुरुष या नारी के दो बाइनरीज में फिट नहीं होता उनको हम एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। आज लोगों के लिए शायद मुझे इस रूप में एक्सेप्ट करना ज़्यादा इजी है क्योंकि मैं एक स्त्री जैसी दिख रही हूँ, लेकिन उस फेज़ में जो मेरा ट्रांजिशन का फेज़ था, क्यों लोग मुझे घूर घूर के देखते थे, क्यों ऐसे देखते थे जैसे मानो मैं इंसान ही नहीं हूँ।
ये सवाल मेरा समाज से है कि क्यों हमें इतना मुश्किल है किसी ऐसे व्यक्ति को एक्सेप्ट करना जो शायद न पुरुष के जैसे दिखते हों, न नारी के जैसे दिखते हों। हमारे समाज में जब किसी परिवार में कोई transgender बच्चा पैदा होता है या कोई इंटरसेक्स बच्चा पैदा होता है तो परिवार वाले उसे एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। कई लोग उसको हिजड़ों को या किन्नरों को दे देते हैं ताकि वो उनको पालें, अपनी जिम्मेदारी वो किसी और पे सौंप देते हैं। और मुझे नहीं लगता कि किसी भी माँ बाप के लिए ये एक आसान फैसला होगा कि वो अपने शरीर के अंग को, वो अपने एक हिस्से को किसी और को दे दें पालने के लिए। लेकिन उन्हें ये करना पड़ता है क्योंकि ये जो समाज है ये नहीं एक्सेप्ट करता transgender और इंटरसेक्स बच्चों को। वो नहीं एक्सेप्ट करता कि आपका बच्चा लड़का या लड़की के अलावा भी कुछ और हो सकता है, या आपके बच्चे की पहचान वो खुद तय करे, ये ये समाज एक्सेप्ट नहीं करता। जहाँ तक transgender व्यक्तियों का सवाल है, आज इतना मुश्किल है जीवन, thanks to the society, that suicide rate सबसे ज़्यादा transgender व्यक्तियों में है। ऐसा क्या कर रहे हैं हम सब कि एक transgender व्यक्ति जीने से ज़्यादा मरना पसंद कर रहा है? ऐसा क्या कर रहा है ये समाज कि transgender बच्चे स्कूल में अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पा रहे हैं? ऐसा क्या कर रहे हैं हम कि transgender व्यक्ति नौकरी नहीं हासिल कर पा रहे हैं और उसके बजाय वो ट्रैफिक सिग्नल्स पे भीख मांग रहे हैं, शादियों में नाच रहे हैं या इवन सेक्स वर्क कर रहे हैं। ऐसा क्या कर रहा है ये समाज कि वो transgender व्यक्तियों को अपने अधिकार नहीं दे रहा? हिंदुस्तान की सत्तर साल से ज़्यादा आज़ादी के समय में क्यों ऐसे है कि हमारे दोनों ही सदनों में से एक में भी एक भी transgender व्यक्ति आज तक नहीं पहुंच पाया है? पार्लियामेंट्स की बात अगर हम छोड़ दें तो किसी भी असेंबली की सीट तक भी एक transgender व्यक्ति नहीं पहुंच पाया है। ऐसे में जब मैं इस देश की पहली transgender nodal officer of a Covid vaccination centre बनी तो मुझे काफ़ी खुशी हुई, बहुत गर्व भी हुआ, लेकिन साथ ही में ये दुख भी हुआ कि क्यों मैं अकेली हूँ इस पोस्ट पे। क्यों ऐसे है कि एक transgender व्यक्ति के लिए एक नोडल ऑफिसर बनना, एक डॉक्टर बनना, एक ऊंचे ओहदे तक पहुंच पाना इतना मुश्किल कर दिया है इस समाज ने। मैं अक्सर अपने transgender साथियों को यही कहती हूँ कि आप अपने आप को एक्सेप्ट कीजिए, आप अपनी पहचान को कबूल कीजिए, आप जैसे हैं बहुत ही सुंदर हैं, बहुत अच्छे हैं, इसको मानिए। और ज़िंदगी बहुत ही एक खूबसूरत तोहफ़ा है, इसको गवाइए मत, आत्महत्या मत कीजिए। आपकी जान बहुत ही प्यारी है, बहुत खूबसूरत है। साथ ही में मैं ये संदेश उन सभी लोगों को भी देती हूँ कि जो जिनके घर में कोई transgender व्यक्ति हो, उन माँ बाप को देती हूँ जिनके transgender बच्चे हैं या उन भाई बहनों को जिनके भाई या बहन transgender हैं, कि उन्हें अपनाएं। जिस तरह एक गार्डन में अलग-अलग किस्म के फूल होते हैं, जिस तरह से हर सितारा एक अलग किस्म का है, उस तरह से हर व्यक्ति, हर इंसान अलग है, जुदा है, मुख्तलिफ है, यूनिक है। वो जैसे हैं उन्हें वैसे एक्सेप्ट कीजिए, उनको खूब सारा प्यार दीजिए, उनको स्वीकार कीजिए। और जब आप वो करेंगे तो आप देखेंगे कि ये फूल कितने अच्छे से खिलते हैं और अपनी खुशबू इस दुनिया में कितने अच्छे से फैलाते हैं।
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।